हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay Education. Vijay Education में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, विजय परिवार उत्तर प्रदेश के बच्चों के लिए बीएससी नर्सिंग और पैरामेडिकल एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करवाता है, बच्चों को गाइड करता है, बच्चों को फॉर्म फिलिंग के बारे में और काउंसलिंग के बारे में बहुत अच्छी जानकारी देता है और यहाँ तक कि हम फॉर्म फिलिंग करके बताते हैं कि ऐसे आपको फॉर्म भरना है, क्या डॉक्यूमेंट लगाने हैं। तो आज इस वीडियो में बच्चों मैं आपको बताऊंगा कि उत्तर प्रदेश में जो बीएससी नर्सिंग के 2024 सेशन में एडमिशन के फॉर्म आए हुए हैं, इन एडमिशन फॉर्म को लेकर के कुछ बड़े अपडेट है जो मैं आपको दूंगा। साथ ही साथ डॉक्यूमेंट कौन-कौन से अपलोड करने हैं फॉर्म फिलिंग में वो बताऊंगा। और इसके अलावा बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं कि सर हमारे फॉर्म में गलती हो गई है, क्या करेक्शन का मौका मिलेगा? तो मैं करेक्शन पर भी आपसे बात करूंगा कि क्या-क्या मिस्टेक होने पर जो है करेक्शन करना चाहिए और नहीं करना चाहिए। जो नए फॉर्म भरने वाले स्टूडेंट है मैं उनको भी कुछ जानकारी दूंगा। अकाउंट के बारे में, अकाउंट डिटेल जो बच्चे भर रहे हैं उस पर बात करूंगा, फोटो अपलोडिंग पे बात करूंगा, साइन पर बात करूंगा, टेंथ ट्वेल्थ की डिटेल कैसे आपको भरनी है उस पर बात करूंगा। और भी बहुत सारी चीजें हैं, नई नई जानकारियां हैं जो इस वीडियो में आपको मिलेगी। पहले तो बेसिक इन्फॉर्मेशन जान लो, जिन बच्चों को जानकारी नहीं है वो ध्यान से सुनिएगा। यूपी के अंदर बीएससी नर्सिंग कोर्स अगर आप करना चाहते हो तो आपको एक एडमिशन फॉर्म भरना पड़ता है और वो फॉर्म ऑनलाइन भरा जाता है। फॉर्म किस नाम से भरा जाएगा तो मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं बच्चों, उत्तर प्रदेश के अंदर एक यूनिवर्सिटी है जिसका नाम है ABVMU, Atal Bihari Vajpayee medical university. इस यूनिवर्सिटी से मान्यता प्राप्त लगभग 250 से भी ज्यादा कॉलेज हैं। ये कॉलेज इस यूनिवर्सिटी से मान्यता प्राप्त है, तो इनमें गवर्नमेंट कॉलेज भी शामिल है और प्राइवेट कॉलेज भी शामिल है। तो कुल मिलाकर के यूपी की अटल बिहारी वाजपेयी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट के ऊपर बीएससी नर्सिंग कोर्स में एडमिशन के लिए फॉर्म भरा जा रहा है और फॉर्म का नाम है सी नेट। फॉर्म का क्या नाम है? C NET, common nursing entrance test. इस नाम से आपको फॉर्म भरना है। कुल मिला के कहने का मतलब यह है कि अगर आप यूपी से बीएससी नर्सिंग करना चाहते हो तो पहले आपको अटल बिहारी वाजपेयी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाकर फॉर्म भरना पड़ेगा, फिर एक एंट्रेंस एग्जाम होगा, प्रवेश परीक्षा होगी, वो देनी है। और प्रवेश परीक्षा में अगर आपके अच्छे नंबर आए तो आपको टॉप के गवर्नमेंट कॉलेज मिलेंगे, जैसे KGMU Lucknow, SGPGI Lucknow, UP UMS Saifai, LLRM Meerut, RML Lucknow, ऐसे बड़े-बड़े कॉलेज, गवर्नमेंट के कॉलेजों में आपको दाखिला मिलेगा।
और अगर आपके नंबर थोड़े कम रह जाते हैं तो प्राइवेट कॉलेज मिलेगा, और बहुत कम नंबर रहे तो कोई भी कॉलेज में प्रवेश नहीं मिलेगा। बीएससी नर्सिंग में डायरेक्ट एडमिशन नहीं होता है। बीएससी नर्सिंग के लिए एग्जाम देना जरूरी है। प्राइवेट कॉलेजों में भी सीधा दाखिला नहीं होता है बेटा, एंट्रेंस एग्जाम देना कंपलसरी है। कौन एग्जाम दे सकता है ये आपको पता ही है। अगर आपके बारहवीं में बायोलॉजी सब्जेक्ट है तो आप फॉर्म भर सकते हो, है ना। मेरे से बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि क्या सर मैथ वाला बच्चा फॉर्म भर सकता है, तो इसका आंसर है नहीं, मैथ का बच्चा फॉर्म नहीं भर सकता। केवल बायो वाला बच्चा जिसके ट्वेल्थ के अंदर बायोलॉजी सब्जेक्ट है वही फॉर्म भर पाएगा। हाँ, अगर कोई मैथ का बच्चा है और उसके बायोलॉजी एडिशनल है तो वो फॉर्म लगा सकता है। मिनिमम आपकी एज कितनी होनी चाहिए बच्चों? सत्रह वर्ष आपकी मिनिमम एज होनी चाहिए, है ना। और एक जानकारी बता दूं, क्या सर अदर स्टेट का बच्चा फॉर्म भर सकता है? जी हाँ, अदर स्टेट के बच्चे भी अप्लाई कर सकते हैं यूपी बीएससी नर्सिंग का फॉर्म, लेकिन अदर स्टेट के बच्चों को केवल प्राइवेट कॉलेज में ही दाखिला मिलेगा। ओके, अब देखिएगा हम बात करेंगे कि फॉर्म भरने की जो डेट है वो क्या है। तो हम चलते हैं डेट पे। बच्चों देखिए, फॉर्म फिलिंग की जो डेट है वो 25 अप्रैल 2024 से फॉर्म आपके शुरू हुए हैं, 29 मई 2024 तक फॉर्म भरे जाएंगे, है ना। और बच्चों आपके एडमिट कार्ड 5 जून को आएंगे और आपका एंट्रेंस एग्जाम जो है वो 14 जून को है। तो बीएससी नर्सिंग का सी नेट के नाम से जो एंट्रेंस एग्जाम है वो 14 जून को है। अब बच्चों इस एंट्रेंस एग्जाम में क्या पूछा जाता है वो भी मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि आपके इस एंट्रेंस एग्जाम में बच्चों जो है जो जो जानकारी आने वाली है वो मैं थोड़ा आपको बता देता हूं, है ना। बिल्कुल जी। तो प्यारे बच्चों, बहुत ही काम की जो जानकारी है, बहुत ही जो इंपॉर्टेंट डिटेल है वो सारी मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं, ठीक है ना। बिल्कुल जी। सबसे पहले तो बच्चों बायोलॉजी की हम यहाँ पे बात करेंगे, है ना। तो बायोलॉजी के इस एंट्रेंस एग्जाम में टोटल आपके 40 क्वेश्चन आएंगे। फिर हम बात करते हैं फिजिक्स की, फिजिक्स के भी इस एंट्रेंस एग्जाम में 40 क्वेश्चन आएंगे। फिर हम बात करते हैं केमिस्ट्री की, केमिस्ट्री के भी इस एंट्रेंस एग्जाम में 40 क्वेश्चन आएंगे। इसके बाद बच्चों नर्सिंग एप्टीट्यूड, है ना, नर्सिंग एप्टीट्यूड के भी 40 क्वेश्चन और इंग्लिश के भी 40 क्वेश्चन। कुल मिलाकर के बच्चों इस बार आपके जी के नहीं आने वाला है, है ना। बिल्कुल जी। तो 40 क्वेश्चन इंग्लिश के भी आएंगे। सबसे बड़ी खुशखबरी यह है बच्चों, इस बार हमारी जीत हुई है। हमने मुहिम चलाई थी पेपर दोनों मीडियम में करवाने के लिए, तो पेपर इस बार हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में होगा, मतलब बाईलिंगुअल पेपर आपका लगेगा। प्रत्येक क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में लिखा हुआ होगा पेपर में, है ना। बिल्कुल। टोटल कितने पेपर में क्वेश्चन है? 200 क्वेश्चन है। कितने नंबरों का पेपर है बेटा? 200 नंबर का पेपर है। और उससे भी बड़ी बात यह है कि आपको 3 घंटे और 20 मिनट का टाइम मिलेगा, तीन घंटे और 20 मिनट का। और बच्चों नेगेटिव मार्किंग है कि नहीं है? तो नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, ठीक है ना। सबसे बड़ी बात है सिलेबस जो आपका रहेगा बेटा वो इलेवेंथ और ट्वेल्थ का रहने वाला है। इलेवेंथ और ट्वेल्थ का क्या रहेगा बेटा? सिलेबस आपका रहेगा न्यू एनसीईआरटी के अनुसार। ओके, बिल्कुल। तो ये बात आपको बच्चों क्या रखनी है, ध्यान में रखनी है। अब हम बात करेंगे, चलो इतनी बात तो समझ में आ ही गई सर कि जो है हमारे कहीं ना कहीं इस बार जो है सिलेबस से जीके हट गया है, है ना, बिल्कुल जी। अब मेरे दोस्तों सबसे बड़ी जो बात है, ठीक है ना, वो भी हम कर लेते हैं। मेरे दोस्तों देखिएगा यहाँ पे समझने वाली बात है। और देखो बच्चों एक बात मैं और भी आपको बताना चाह रहा था कि देखो यहाँ पे केवल फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी पढ़ने से काम नहीं चलेगा, क्योंकि इनके तो 120 नंबर के क्वेश्चन है, 80 नंबर की तो आपकी नर्सिंग एप्टीट्यूड और इंग्लिश ग्रामर है, तो इनको भी आपको साथ में पढ़ना है। और हम Vijay Education ऐप में हमने अभी एक क्रैश कोर्स लॉन्च किया है बेटा, और वो क्रैश कोर्स लगभग यूपी के सारे ही बच्चे ज्वाइन कर रहे हैं। और उस क्रैश कोर्स में आज से ही क्लास शुरू हो रही है। डेली एक चैप्टर वन शॉट सेशन चलेगा, डेली एक चैप्टर का रिवीजन होगा, प्रॉपर टेस्ट होगा, नोट्स पीडीएफ सारी चीजें मिलेगी। अगर आपने क्रैश कोर्स ज्वाइन नहीं किया तो आज ही कर लेना बेटा। चौदह तारीख का आपका एग्जाम है और चौदह से पहले पहले पूरे सिलेबस का रिवीजन Vijay Education ऐप के क्रैश कोर्स में अपन करवाएंगे। केवल चार सौ नब्बे रुपए फीस है, अभी ज्वाइन कर लेना। ये नंबर है, मैं आपको नंबर दिखा देता हूँ। विजय एजुकेशन के जो हेल्पलाइन नंबर है यूपी के लिए, वो अब अलग से हमने हेल्पलाइन बना दी है यूपी की। ये दो हेल्पलाइन है यूपी के लिए स्पेशल, है ना। आप इन दोनों में से किसी भी नंबर पे What'sapp पे मैसेज डाल दीजिए। ये दोनों नंबर फोन पे और गूगल पे से जुड़े हुए हैं। इन पे आप चार सौ नब्बे रुपए का ऑनलाइन पेमेंट करा के, ठीक है, और सीधा आप जो है इन नंबरों पे आपको जिस भी नंबर पे बैच चालू कराना है वो नंबर What'sapp कर दीजिए, बराबर। या आप इनको कॉल भी कर सकते हैं, वैसे कॉल करने की जरूरत ही नहीं है। आप मान लो आपको कोर्स चालू कराना है तो आप अपने पिता से या अपने भाई के नंबर से इन नंबरों पे आप चार सौ नब्बे रुपये फोन पे डलवा देंगे। फिर इसके बाद में आप इस नंबर पे What'sapp पे आप अपना नंबर टाइप कर दीजिए और बैच का नाम टाइप कर दीजिए। विजय टीम यहाँ से आपको बैच में ऐड कर देगी। और उधर आप जैसे ही अपने मोबाइल में गूगल प्ले स्टोर पे जाके Vijay Education app download करके आप ऐप में अपना नंबर डालोगे तो अंदर आपको क्लास मिल जाएगी। क्लियर है? आप खुद भी बेटा कोर्स बाय कर सकते हो ऐप में जाके, ऐप डाउनलोड कर लो। ऐप में Vijay Education app download करने के बाद ऐप में बेटा जो है आप अपना नंबर डाल दो। नंबर डालोगे तो अंदर कोर्स दिखेगा, है ना, अटल क्रैश कोर्स।
लगा हुआ होगा, है ना। ये अटल क्रैश कोर्स, इसमें लाइव क्लासेस वगैरह सारी चीजें हैं। तो अटल क्रैश कोर्स पे क्लिक करोगे, क्लिक करोगे तो नीचे चार सौ नब्बे रुपये लिखा हुआ दिखेगा और आगे आएगा I am interested. उस I am interested पे क्लिक कर दो बेटा। क्लिक करते ही पेमेंट का लिंक आपके What'sapp पे आ जाएगा। उस लिंक पे क्लिक करके आप पेमेंट कर पाओगे, बैच आपका चालू हो जाएगा। तो आप खुद अगर बैच चालू करना चाहते हो तो ये तरीका है, है ना। और स्क्रीन पे दिख भी रहा है, टीम आपको दिखा भी रही है बेटा, ठीक है ना। स्क्रीन पे दिखाया जा रहा है, ठीक है कि नहीं है। तो पहले ऐप डाउनलोड किया, फिर ऐप डाउनलोड करने की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी बेटा, और सीधा गूगल प्ले स्टोर पे सर्च करोगे तो भी मिल जाएगा Vijay Education, है ना। फिर क्रैश कोर्स पे क्लिक करोगे तो नीचे ऑप्शन आएगा I am interested, payment के सामने चार सौ नब्बे के सामने I am interested, उस पर क्लिक करो, पेमेंट का लिंक जाएगा आपके What'sapp पर, उस लिंक पे क्लिक करो और आगे पे कर दो। आप अपने फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम किसी से भी पेमेंट कर सकते हो। पेमेंट करते ही बैच आपके मोबाइल में चालू हो जाएगा। तो आप खुद भी चालू कर सकते हो बेटा बैच, और आप इन नंबरों पे ऑनलाइन पेमेंट करवा के भी अपना बैच चालू करा सकते हो, ठीक है, बिल्कुल जी। तो मेरे दोस्तों आप इन नंबरों पे बहुत ज़्यादा जरूरी होने पर ही कॉल करें, अदरवाइज आप इन नंबरों पे What'sapp मेसेज करोगे तो भी विजय टीम आपसे प्रॉपर बात कर लेगी बेटा, ठीक है ना, बिल्कुल जी। अब देखिएगा फॉर्म के बारे में मेरे से एक बच्चे ने पूछा कि सर जब मैं फॉर्म भरूंगा तो मुझे अपलोड क्या करना है। देखो बेटा, अगर आप फॉर्म कौन सा भर रहे हो, फॉर्म अगर भर रहे हो बेटा कॉमन नर्सिंग एंट्रेंस टेस्ट यानी सी नेट दो हज़ार चौबीस का, तो सबसे पहली जो जरूरी चीज है वो है फोटो। फोटो आपके पास अपना होना चाहिए, पासपोर्ट साइज का फोटो होना चाहिए। उस फोटो के नीचे आपको अपना नाम और फोटो खिंचवाने की डेट लिखनी है, है ना। फोटो खिंचवाने की डेट, जन्म तिथि मत लिखना बेटा, डेट ऑफ फोटो, है ना। और यहाँ आप अपना नाम लिखोगे और यहाँ आपका क्या होगा बेटा, फोटो होगा, ठीक है ना। और इसका बैकग्राउंड व्हाइट बैकग्राउंड रखना है, ओके। बैकग्राउंड कैसा रखना है फोटो का, व्हाइट, और फोटो होना चाहिए कलर, ओके। फिर आपको अपना साइन अपलोड करना है। साइन में भी बच्चों ध्यान रखना है, एकदम सिंपल आपको अपना साइन करना है, सीधा आपको अपना नाम लिखना है, है ना, बिल्कुल। अब एक वेरिफिकेशन सीट है बेटा, भी दिखा दूंगा। एक वेरिफिकेशन सीट है जहां फोटो और साइन अपलोड होगा ना, उसके पास में वेरिफिकेशन सीट भी अपलोड करनी है। एक पेज है बच्चों, वो प्रिंट लेना है, उस पर फोटो चिपकाना है, साइन करना है, थंब इंप्रेशन लगाना है, और वो दो जो है चिन्ह लिखने हैं आइडेंटिफिकेशन मार्क्स बॉडी के, और फिर वो सीट अपलोड करनी है। इसके बाद में बच्चों आपको और क्या अपलोड करना है, बैंक पासबुक, जिसको हम बैंक डायरी भी कहते हैं, उसकी फोटोकॉपी अपलोड करनी है। और अगर बैंक डायरी की फोटोकॉपी नहीं है तो आपके खाते का अगर चेक बुक हो आपके पास, तो उस चेक बुक से एक चेक जो है कैंसिल करके एक चेक पे लाइन खींच करके उसका फोटो खींच के भी आप अपलोड कर सकते हैं, है ना। और अगर मान लो बच्चों आपके पास बैंक डायरी नहीं है, तो जो बैंक के मैनेजर है।
आप उनके पास जाओ और उनको कहो सर आप लेटर पेड के ऊपर एक बैंक मैनेजर अगर एक पेज के ऊपर आपका नाम, आपका खाता नंबर, बैंक की शाखा, आईएफएससी कोड, इतना भी अगर पेज पे लिख के बैंक मैनेजर साइन करके दे देगा आपको, तो भी वो पन्ना भी अगर आप अपलोड करोगे तो भी काम आ जाएगा बैंक पासबुक की जगह, ठीक है ना। अगर मान लो कहीं बैंक पासबुक नहीं मिल रही है तो। और बेटा बैंक में खाता खुला हुआ नहीं है तो कोई भी बैंक में खाता खुला दो, चाहे पोस्ट ऑफिस वाली बैंक हो तो भी चलेगी, प्राइवेट गवर्नमेंट कोई भी बैंक हो चलेगी, वो बैंक होनी चाहिए, है ना। हाँ जी। और इसके अलावा बेटा आपका एक लाइव फोटो और लिया जाएगा, तो S live photo computer centre वाले जहाँ पे भी फॉर्म भरोगे वो ले लेंगे। और मान लो उनके पास लाइव फोटो का ऑप्शन नहीं है तो बच्चा आप खुद भी लाइव फोटो ले सकते हो। पहले बैंक डायरी तक अपलोड आप उससे करा दो, फिर लाइव फोटो की जब बात आए तो आप अपने मोबाइल में लॉगिन कर दो, फॉर्म मोबाइल सामने रख दो, वहाँ लाइव फोटो खींच के फॉर्म सबमिट कर दो, बस, है ना। बिल्कुल जी। देखो मैं आपको वेबसाइट पे ले जाके सारी चीजें चेक कराता हूँ। वेरिफिकेशन सीट तो बच्चों ये है, जब आप फॉर्म लॉगिन करोगे तो ये सीट डाउनलोड करने का ऑप्शन आएगा, इस पे पासपोर्ट साइज का यहाँ फोटो चिपकेगा। बच्चों आप फोटो कम से कम सात आठ फोटो खिंचवा लेना, एक ही तरह के फोटो सात आठ, क्योंकि एग्जाम देने जाओगे वहां काम आएगा, इस सीट पे चिपकेगा, फिर आप एग्जाम फॉर्म भरोगे, इनरोलमेंट फॉर्म भरोगे, रिपोर्टिंग कराने जाओगे, सब जगह वो फोटो काम आएंगे। तो एक ही बार में सात आठ फोटो प्रिंट निकलवा लो। अब बच्चों यहाँ आपको अपना नाम लिखना है, साइन करना है, ये सेम साइन स्कैन कर दोगे तो भी चलेगा। अब बेटा ये जो लाइन लिखी हुई है ना, एक quick brown fox jump high over the lazy dog, ये सेम लाइन आप इसी जगह पे लिख देना। फिर अपना राइट और लेफ्ट थंब इंप्रेशन यहाँ पे, और इसके बाद में मार्क ऑफ आइडेंटिफिकेशन, अपने शरीर के ऊपर कोई भी दो चिन्ह, दो मार्क लिखने हैं, तो मार्क में तो ऐसे लिख देना mole on face, mole on hand, mole on neck, कोई भी दो दो लाइन आपको लिखनी होती है, है ना। ऐसे लिख दिया, जैसे मान लो लिख दिया मोल ऑन फेस, एक ये लिख दिया मोल ऑन हैंड, बस ये हो गए दो आइडेंटिफिकेशन मार्क्स। कुछ बच्चे मोल ऑन, है ना, नेक लिख देंगे ऐसे करके, है ना। हाँ जी। अब बच्चों ये तो बात हो ही गई। अब देखो बच्चों आप जब फॉर्म भरोगे तो कौन सी वेबसाइट है जिस पे जाके फॉर्म भरना है वो भी बता देता हूँ बेटा, है ना। और करेक्शन की भी अभी बात करूंगा। वेबसाइट है बेटा A B V M U U P dot E D U dot in, A B V M U U P dot E D U dot in. ये अभी दिखा देता हूं आपको, ये वेबसाइट है आपकी, है ना, ये आपकी वेबसाइट है बेटा। देखो ये वेबसाइट है W W W dot A B V M U U P dot E D U dot in. ये वेबसाइट है, ये मेल आईडी है सी नेट यू पी दो हज़ार चौबीस at the rate Gmail dot com. कोई भी प्रॉब्लम होती है फॉर्म भरने से रिलेटेड तो इस मेल आईडी पे मेल करना है। और बाकी ये है वेबसाइट। जब ये वेबसाइट खोलोगे ना बेटा, खोलते ही यहाँ पर देखो सी नेट लिखा हुआ दिखेगा, कॉमन नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम, इस पे क्लिक कर दो। बीएससी नर्सिंग का फॉर्म भरने का यही लिंक है बेटा। फिर आप यहाँ खोलोगे तो पहले ही पहले देखेगा यहाँ बीएससी नर्सिंग फोर ईयर। देखो बच्चों, आपको फोर ईयर वाली बीएससी नर्सिंग पे क्लिक करना है। कुछ बच्चे गलती से क्या करते हैं, नीचे टू ईयर वाली पोस्ट बेसिक नर्सिंग का फॉर्म भर देते हैं। ये गलती मत करना बेटा, ठीक है कि नहीं है। आप फोर ईयर वाली पे ही क्लिक करें, ठीक है ना। तो पहले ही पहले रजिस्टर होगा। रजिस्टर जब करोगे तो यहाँ दो तीन नाम लिखे हुए हैं, उम्मीदवार का नाम, माता का नाम, पिता का नाम, कक्षा दसवीं के मार्कशीट के अनुसार होना चाहिए, है ना। श्रीमान, श्रीमती, दिवंगत, डॉक्टर आदि उपसर्ग नहीं लगाने हैं। Mister, Mrs, miss, late, doctor ऐसी चीजें नाम के आगे नहीं लगानी है। समझ में आ गई बात, है ना। और बच्चों फॉर्म सावधानी पूर्वक भरना है, खुद पास में बैठ करके भरना है। और फॉर्म सबमिट करने से पहले बच्चों एक बार अच्छी तरह से देख लेना है। लास्ट में जब फॉर्म सबमिट करोगे ना, उससे पहले एडिट भी कर सकते हो अगर कोई मिस्टेक हो जाए तो, लेकिन सबमिट होने के बाद एडिट नहीं होगा, ध्यान रखना, है ना। अब इन्होंने एक लाइन लिखी है, आवेदन पत्र में किसी भी प्रकार का सुधार नहीं होगा, मतलब कि फॉर्म में आप करेक्शन नहीं कर सकते। ये एक बहुत बड़ी बात है और चौंकाने वाली बात है। पता नहीं बोर्ड के दिमाग में क्या चल रहा है। करेक्शन का मौका मिलना चाहिए, सभी में मिलता है। हर एक इंडिया का कोई भी एग्जाम होता है उसमें करेक्शन का चांस मिलता है, तो यहाँ पर भी मिलना चाहिए। हमारा निवेदन है अटल यूनिवर्सिटी से कि बच्चों को चाहे एक दिन का आप करेक्शन का मौका दो, लेकिन दीजिए। गांवों से बच्चे ज्यादातर बिलोंग करते हैं, ज्यादातर कंप्यूटर सेंटर वाले भी इतने जानकार नहीं होते हैं, तो मिस्टेक हो जाती हैं। तो मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है अटल यूनिवर्सिटी से कि प्लीज आप करेक्शन का बच्चों को मौका दें। बच्चों के फॉर्म में बहुत ज्यादा त्रुटियां हुई है। और बच्चों मैं आपको भी कहना चाहता हूं, आप करेक्शन के लिए, आप करेक्शन के लिए ज्यादा से ज्यादा ईमेल करें यूनिवर्सिटी को। आप इस नंबर पे ज्यादा से ज्यादा क्या करें बेटा, ईमेल करें। और हम लोग करेक्शन के लिए बच्चों जो हैं वो अगर आप सब अभियान चलाओगे तो हम करेक्शन के ऑप्शन को भी लाने का प्रयास कर सकते हैं बेटा। देखो मैं हंड्रेड परसेंटेज श्योरिटी नहीं ले रहा हूँ, लेकिन हम प्रयास करते हैं, है ना। तो आप ये नंबर दिख रहा है, ये मेल आईडी, इस पे मेल करिए और ये यूनिवर्सिटी के हेल्पलाइन नंबर है, आप इन पे कॉल भी कर सकते हैं, है ना। बिल्कुल जी। अब देखो बच्चों, तो जब आप फॉर्म भरोगे, है ना, तो पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है बेटा। रजिस्ट्रेशन में अपनी बेसिक डिटेल, जन्म तिथि, डेट ऑफ बर्थ, ये सब कुछ भरना है। ध्यान रखना बच्चों, यहाँ सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ आप अपना खुद का मोबाइल नंबर और अपनी खुद की मेल आईडी डालना, ये दो चीज सबसे ज्यादा जरूरी है। और फिर जैसे ही रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करोगे तो आपके मोबाइल नंबर और आपकी मेल आईडी पे बच्चों क्या आएगा, ओटीपी आएगा। वो ओटीपी जैसे ही डालोगे ना तो आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा और आपके मोबाइल नंबर पे एप्लीकेशन आईडी आ जाएगी, फॉर्म नंबर आ जाएगा और एक पासवर्ड आ जाएगा, वन टाइम पासवर्ड। तो आपको करना क्या है आगे, आगे बच्चों अब वापस से आपको जो है लॉगिन वाले पेज पे जाना है। ये वापस वाला इस तरह से लॉगिन का पेज आ जाएगा बेटा। लॉगिन का जैसे ही पेज आएगा तो इस तरह से आपको अपना रजिस्ट्रेशन आईडी यहाँ डालना है और यहाँ जो आपके मोबाइल पे पासवर्ड आया है बेटा वो डालना है, बराबर। रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड डालते ही आपका फॉर्म खुल जाएगा बेटा। फॉर्म तो खुलेगा लेकिन आपको पासवर्ड चेंज के लिए बोला जाएगा। मतलब एक बार आपको पासवर्ड क्या करना पड़ेगा बेटा, चेंज करना पड़ेगा, है ना। आपको पासवर्ड चेंज के लिए बोला जाएगा, आपको पासवर्ड इस तरह से चेंज करना है। जो मोबाइल पे आया है वो पासवर्ड ऊपर डालना है और फिर यहाँ अपना पासवर्ड बदलना पड़ेगा, जो भी आप पासवर्ड बदल के यहाँ पे बना दो, ठीक है। बट पासवर्ड जब भी बनाते हो तो एक उसमें इंग्लिश का बड़ा शब्द, एक स्टार या एट द रेट होना चाहिए और पीछे नंबर भी होने चाहिए, ये ध्यान रखना। अल्फाबेट होने चाहिए, नंबर होने चाहिए और स्पेशल लेटर यानी स्टार या एच या एट द रेट होना चाहिए। ओके, अब बच्चों इतनी चीज डाल करके आप पासवर्ड बना देंगे, आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा। जैसे ही बच्चों पासवर्ड चेंज हो गया आपका फॉर्म आपका लॉगिन होगा। फॉर्म लॉगिन होते ही पहले ही पहले ये वेरिफिकेशन सीट डाउनलोड करने का ऑप्शन आएगा, ये परफॉर्मा आप डाउनलोड कर लेना। परफॉर्मा डाउनलोड करने के बाद आपको फॉर्म की फीस भरनी है बेटा। फॉर्म की फीस भरने का ऑप्शन आएगा और जैसे ही आप फॉर्म की फीस भर दोगे ये इस तरह से ऑप्शन आएगा बेटा, इस तरह से दिखेगा पे फी। आपकी कैटेगरी के अनुसार या 2000 या 3000 जो भी फॉर्म की फीस होगी वो भरने का ऑप्शन आएगा। और जैसे ही फी भर दोगे आगे आपको क्या भरना पड़ेगा, अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन भरना पड़ेगा। आगे आपको अपनी सारी डिटेल भरते हुए आगे बढ़ना है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, अपना एड्रेस है, टेंथ और ट्वेल्थ की डिटेल आप भरोगे ही, फोटो अपलोड करोगे, साइन अपलोड करोगे, जो वेरिफिकेशन सीट है उसे अपलोड करोगे, बैंक डायरी अपलोड करोगे और लास्ट में लाइव फोटो लेके सबमिट कर दोगे। बराबर बात? बिल्कुल जी।
बच्चों डिटेल अपने आप स्टेप बाय स्टेप आपकी खुलती रहेगी, आपको डरना है नहीं। मान लो आधा फॉर्म आज भरा तो आधा कल भर सकते हो, क्लियर बात है। मान लो आप पासवर्ड भूल गए तो, तो डरना नहीं है, विजय परिवार आपको मदद करेगा, सपोर्ट करेगा। अगर आपके कोई दिक्कत आ गई है, कोई समस्या आ गई है तो बच्चों हम गाइड करने के लिए आपके साथ है। आप यूं मत सोचना कि मेरे तो मिस्टेक हो गई, अब मैं क्या करूं। कोई मिस्टेक होगी तो उसका सॉल्यूशन भी होगा, चिंता मत करो। हाँ, मान लो आप पासवर्ड भूल गए तो बेटा यहाँ फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन है, forget registration ID and password ऐसा लिखा हुआ आएगा। यहाँ पर बच्चों आपको करना क्या है, अपना मोबाइल नंबर या मेल आईडी दोनों में से एक डालना है आपको। डाल करके सबमिट करना पड़ेगा। आपके ईमेल आईडी के ऊपर और मोबाइल नंबर पे नया पासवर्ड आ जाएगा, नई मेल आई जो है वो मेरे दोस्तों आ जाएगी, अपनी फॉर्म नंबर आ जाएगा। बराबर बात है, तो डरने की जरूरत नहीं है। ओके जी, अब मेरे दोस्तों इतनी बात आपके समझ आ गई। मैं फिर से छोटी सी बात रिपीट करता हुआ बता दूं कि यूपी से बीएससी नर्सिंग करना है तो आपको सी नेट के नाम से, कॉमन नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम के नाम से एक फॉर्म भरना है और इसी नाम से एक एग्जाम होता है, वो एग्जाम देना है। उस एग्जाम में physics, chemistry, biology, nursing aptitude और इंग्लिश, ये पांच सब्जेक्ट है। प्रत्येक सब्जेक्ट से 40 क्वेश्चन आते हैं। पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में होता है, नेगेटिव मार्किंग नहीं होती। 200 क्वेश्चन पूछे जाते हैं इलेवेंथ और ट्वेल्थ से। क्लियर है? फॉर्म भरा जाएगा ABVMU UP इस वेबसाइट पे, है ना, अटल बिहारी वाजपेयी यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पे। फॉर्म भरने की लास्ट डेट है 29 मई, 29 मई फॉर्म भरने की लास्ट डेट है। एग्जाम 14 जून को है, है ना, बिल्कुल जी। और प्यारे बच्चों अब बात यह है कि भाई अभी भी समय बहुत है, तो डरोगे नहीं, बस बड़ी बात यह है, है ना। और फिर बोल रहा हूं, अगर बढ़िया तैयारी करनी है, अगर वास्तव में सलेक्शन लेना है, पूरे सिलेबस का रिवीजन करना है, है ना, कंप्लीट कोर्स का अगर रिवीजन करना चाहते हो तो विजय एजुकेशन का ये क्रैश कोर्स है, चार सौ नब्बे रुपए में मिल रहा है, है ना। और मेरे दोस्तों कोई फीस तो विजय एजुकेशन आपसे ले ही नहीं रहा भाई, ऐप का जो नॉर्मल चार्ज है वही ले रहे हैं। मेरे प्यारे बच्चों हम फिलहाल यही चाहते हैं कि आप लोग पढ़ें, आपको अच्छा कॉलेज मिले, हमारा फिलहाल यही टारगेट है, ठीक है ना। इसलिए हम केवल ऐप का एक सर्वर चार्ज लगता है, जीएसटी चार्ज लगता है, है ना, ऐप का सर्विस चार्ज लगता है, और केवल उस नाम मात्र के चार्ज में बच्चों आज हम आपको पढ़ा पा रहे हैं। और पता है ये जो बैच लोगे ना, तो इसकी वैलिडिटी आपको 15 अगस्त 2024 तक मिलेगी बेटा। अब आप सोच रहे होंगे सर हमारा एग्जाम जून में तो हो ही जाएगा, तो आप बाद में 2 महीने और वैलिडिटी क्यों दे रहे हो? 2 महीने और एक्स्ट्रा वैलिडिटी इसलिए दे रहे हैं बेटा ताकि मान लो कोई भी बच्चा है ना, आगे काउंसलिंग करवाएगा और उसे काउंसलिंग में अगर दिक्कत होती है तो हम इस बैच में लाइव आकर के आपकी काउंसलिंग करवाएंगे। हम ऐप के अंदर चैट बॉक्स बना हुआ होगा, वहां पर कौन कौन से आपको रिपोर्टिंग के लिए डॉक्यूमेंट बनाने हैं, कौन से एफिडेविट बनाने हैं, कैसे कॉलेज भरने हैं, कितने नंबर लाने वाले बच्चे को कौन से कॉलेज पहले भरने हैं, ये सारी स्ट्रेटेजी आपको इसी ऐप के अंदर मिलेगी, चिंता ना करें, ठीक है ना। लेकिन पहले अच्छी तरह से पढ़ना होगा, मेहनत करनी होगी। इस बैच को ज्वाइन करना है और डेली आपको लगभग पांच से छह घंटे की क्लास मिलेगी और पांच से छह घंटे आपको डेली खुद से रिवीजन करना होगा। और मैं प्रॉमिस कर रहा हूं बच्चों, अगर ये स्ट्रेटेजी आप फॉलो करोगे तो हंड्रेड परसेंटेज आपको बढ़िया से बढ़िया कॉलेज मिलेगा। ऐप में जाकर के, Vijay Education app में जाके या तो डायरेक्ट आप बैच को बाय कर सकते हो, या ये दो नंबर दिख रहे हैं nine six four nine seven two one two two nine, nine six seven two seven two one two two nine, इन दोनों में से किसी भी नंबर पे आप फोन करके भी ज्यादा जानकारी कोर्स में जुड़ने की ले सकते हो। इन दोनों में से किसी भी नंबर पे What'sapp मेसेज करके जानकारी ले सकते हो। इन दोनों में से किसी भी नंबर पे फोन पे या गूगल पे चार सौ नब्बे रुपये आप करवा के भी विजय टीम से भी अपना बैच चालू करा सकते हो। ठीक है बच्चों, बिल्कुल। देखिएगा लास्ट पॉइंट पे जाना चाहता हूं। मेरे से एक बच्चा पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, सर जी मेरे तो फॉर्म में हो गई गलती, अब मैं करूं क्या? तो बेटा चिंता नहीं करनी, पहली बात तो ये, क्योंकि आपने फॉर्म की फीस दे दी। अगर आपका फॉर्म सबमिट हो चुका है और कंप्यूटर सेंटर वाले ने गलती कर दी तो उसका कुछ सॉल्यूशन भी होगा, मैं बताता हूं, ध्यान से सुनो, है ना। लेकिन आगे ध्यान रखना बच्चों, करेक्शन का ऑप्शन नहीं है, मैं पहले ही बता रहा हूं, करेक्शन का ऑप्शन नहीं है फिलहाल। तो इसलिए फॉर्म भरने से पहले दो से तीन बार देखें अपने फॉर्म को, अनुभवी कंप्यूटर सेंटर पे फॉर्म भरवाएं। कहीं पे भी आप ये सोच रहे हो कि ये फॉर्म सस्ते में भर रहा है इससे भरा दूं ना, आप खुद पास में बैठ के फॉर्म भरवाओ, जिम्मेदार व्यक्ति से फॉर्म भरवाओ। कहीं पे पचास रुपए फॉर्म भरने के ज्यादा लगे तो उसको ज्यादा दे के भरवाओ बेटा। समझ में आई बात? हड़बड़ाहट में फॉर्म नहीं भराना है। अब देखो बेटा, सबसे पहली बात गड़बड़ी क्या हुई है, एक तो मैंने गड़बड़ी देखी है कि बच्चों के जो लाइव फोटो लिए हुए हैं ना, लाइव फोटो के ऊपर जैसे ही क्लिक करते हैं तो लाइव फोटो तुरंत क्लिक होता है, ऑटो क्लिक होता है। इसलिए कंप्यूटर वाले को बोलना कि भाई लाइव फोटो तुरंत क्लिक होगा, इसलिए कैमरा मेरी तरफ रखो। समझ में आई बात? और वहां कैमरा आपकी तरफ रखेंगे तो आपके पास कोई नहीं होना चाहिए, पास में होगा तो उसका भी चेहरा साथ में आ जाएगा। कई बार कंप्यूटर वाले क्या करते हैं, वो वेब कैम अपनी तरफ रखते हैं और लाइव फोटो पे क्लिक कर देते हैं, तो एक आध फोटो उसका आ जाता है कंप्यूटर वाले का, फिर वो आपके एक दो फोटो लगाता है। तो पहली बात बताऊं बेटा, लाइव फोटो में अगर कहीं पे कंप्यूटर वाले का फोटो आ चुका है, चिंता मत कीजिएगा, क्योंकि जब लाइव फोटो लेते हैं तो लगभग तीन से चार फोटो लिए जाते हैं, पता ही है आपको, तीन से चार फोटो ऑटो ही क्लिक हो जाते हैं अपने आप ही। तो अगर एक आध फोटो सही नहीं भी आया है या किसी दूसरे का खिंच गया गलती से, तो बेटा ये आपकी गलती नहीं है, ये एक टेक्निकल खामी है और इससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, फॉर्म कोई रिजेक्ट नहीं होगा, टेंशन छोड़ो, पढ़ाई करो, है ना। बिल्कुल, ये तो बात हो गई बेटा लाइव फोटो की, है ना। तो लाइव फोटो में छोटी मोटी दिक्कत है तो कोई दिक्कत नहीं। लाइव फोटो में बच्चों देखो, सर क्या वही ड्रेस होनी चाहिए सेम जो हमारे पासपोर्ट साइज फोटो में? नहीं भाई, ड्रेस दूसरी होगी चलेगा। लाइव फोटो धुंधला होगा, क्लियर होगा, कैसा भी होगा चल जाएगा, क्योंकि लाइव फोटो आपको ही पता है नॉर्मली होता है, बहुत ज्यादा क्लियर नहीं होता है भाई। फिर भी प्रयास करना कि आपका चेहरा क्लियर दिख जाए तो ठीक रहेगा। ओके, अब दूसरी दूसरी गड़बड़, तो इस गड़बड़ से दिक्कत नहीं होगा। क्यों? क्योंकि बेटा आपका जो मेन फोटो होता है ना, वो तो जो आपने अपलोड किया है वो मेन फोटो माना जाता है। लाइव फोटो तो बेटा विवाद अगर कभी होता है ना, कोई विवाद होता है, कोई दूसरा व्यक्ति किसी की जगह एग्जाम देने जाता है, तो विवाद की स्थिति में लाइव फोटो को क्रॉस चेक किया जाता है। ओके, चलो जी, अगली बात, अगली बात है एड्रेस में। कुछ बच्चों के एड्रेस में प्रॉब्लम आई है। मैं एक बात बता देना चाहता हूं बेटा, कतई ना डरें आप, कतई ना डरें। एड्रेस में कुछ भी गड़बड़ हुआ है, आपने अपना जिला गलत भर दिया है या आपने जो है कुछ गलत डिटेल बाई मिस्टेक एड्रेस की भर दी है, बेटा एड्रेस पे कोई लेटर तो आएगा नहीं यूनिवर्सिटी से, तो एड्रेस में अगर छोटी मोटी मिस्टेक हुई है तो कोई दिक्कत नहीं होगी, टेंशन ना लें, इसे करेक्शन करवाने की भी जरूरत नहीं है, है ना। अब बात आती है फादर नेम और मदर नेम के स्पेलिंग की। बच्चों अगर मदर और फादर नेम के स्पेलिंग में कहीं ए की जगह ई हो गया, ई की जगह आई हो गया, दिक्कत नहीं होगी, मैं बता दूं आपको, ठीक है ना। बच्चों बात है टेंथ, टेंथ की जो आपकी डिटेल है बच्चों, इसमें कई बार क्या होता है स्कूल का और बोर्ड का नाम भरते हैं तो वहां स्पेलिंग मिस्टेक हो जाता है कई बार कॉलेज का नाम भरने में, कोई दिक्कत नहीं होगा, टेंशन ना ले, है ना, बिल्कुल। लेकिन ट्वेल्थ की जो डिटेल भरी है बेटा, ट्वेल्थ की जो डिटेल भरी है ये सही होनी चाहिए, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ये डिटेल सही होनी चाहिए। देखना अगर आपने ट्वेल्थ में अपने परसेंटेज गलत भर दिए हैं तो आपको बिल्कुल करेक्शन की जरूरत है। ट्वेल्थ में फिजिक्स के, केमिस्ट्री के, बायो के, इंग्लिश के अगर आपने नंबर गलत भरे हैं तो बच्चों करेक्शन की जरूरत है। फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा, फिर भी अगर कभी भी चांस मिले तो आपको करेक्शन जरूर करना चाहिए। दूसरी बात, अगर आपने अपने नाम की स्पेलिंग ही गलत लिखी है तो करेक्शन की जरूरत है। अगर आपने अपनी डेट ऑफ बर्थ या अपनी कैटेगरी आपने गलत भरी है बेटा तो करेक्शन की जरूरत है।
है ना। तो यही वो चार चीजें हैं बेटा जहां पे करेक्शन की जरूरत है। बाकी कहीं पर भी छोटी मोटी मिस्टेक हुई है चलेगा। और हाँ, फोटो और साइन, फोटो और साइन, आपका खुद का फोटो होना चाहिए, आपका खुद का साइन होना चाहिए। ये चीजें इनमें मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। बाकी अगर छोटी मोटी दिक्कत किसी में भी हुई है तो फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा, एडमिशन से वंचित भी आप नहीं होंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर इनमें से किसी में दिक्कत हुई है तो बच्चों आप फॉर्म की लास्ट डेट 29 है, आप 25 मई तक वेट कर लो। 25 मई तक करेक्शन का मौका मिलता है तो ठीक, नहीं तो फिर एक न्यू फॉर्म भरना पड़ेगा आपको। न्यू फॉर्म भरने के लिए बच्चों ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपको दूसरे यूज करने पड़ेंगे, ठीक है ना। बिल्कुल। फिर भी बच्चों हम लोग प्रयास कर रहे हैं, है ना, हम निवेदन कर ही रहे हैं, ठीक है ना। आप भी ईमेल करते रहो कि क्या पता करेक्शन का चांस ही दे दे। लेकिन मैं फिर कह रहा हूं, नियम यही है कि करेक्शन का मौका नहीं मिलेगा। कोई भी बच्चा, मैं शुरुआत से कह रहा था जल्दबाजी ना करें, जल्दबाजी करोगे गड़बड़ होगी बेटा। दूसरी बड़ी बात यह है कि कोई भी बच्चा जो है अगर अनुभवी व्यक्ति नहीं है तो उसके पास फॉर्म ना भरवाएं। तीसरी बात यह है बेटा, अनुभवी व्यक्ति को फॉर्म भरवाने के लिए साथ में लेके जाएं। चौथी बात यह है बेटा, जहां इंटरनेट की स्पीड अच्छी हो वहीं पे बैठ के फॉर्म भरवाएं, खुद पास में बैठें। फॉर्म सबमिट करने से पहले एक बार पूरा फॉर्म वेरीफाई करें, हर एक स्पेलिंग पढ़ें, अपनी 10वीं की मार्कशीट से मिलान करें। आप गलती होगी, मेरे मिस्टेक है फॉर्म में, ये मान के मिलान करो आप। समझ में आ गई बात? बिल्कुल जी। अब बेटा देखो, इतनी बात आपके समझ में आ ही चुकी है। कौन से ऐसे डॉक्यूमेंट है जिनकी फिलहाल जरूरत नहीं है बेटा? तो देखो, फिलहाल जाति प्रमाण पत्र है, मूल निवास प्रमाण पत्र है, इनकी अभी जरूरत नहीं है बेटा। मूल निवास अभी नहीं चाहिए, जाति, ईडब्ल्यूएस है ना, 10th की मार्कशीट, 12th की मार्कशीट, टीसी, चरित्र, इनकम सर्टिफिकेट, मेडिकल फिटनेस, ये कागज अभी नहीं चाहिए। ओके, बिल्कुल जी हाँ। तो मेरे प्यारे बच्चों, ये सारी डिटेल थी जो कि मैंने आपको बता दी है। हाँ, आप अपने कास्ट सर्टिफिकेट बना जरूर लीजिए। अगर आप ओबीसी कैटेगरी से आते हैं तो आप अपना नया जाति प्रमाण पत्र 1 अप्रैल 2024 के बाद का बना हुआ होना चाहिए, आप बनवा लीजिए बेटा। अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं तो भी अपना आप जो है ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट 1 अप्रैल 2024 के बाद का बना हुआ होना चाहिए, नया बनवा लें, है ना। बिल्कुल जी। डोमिसिल है या एससी एसटी के बच्चों का कास्ट सर्टिफिकेट पुराना भी है तो चलेगा बेटा, ठीक है ना। बिल्कुल जी। बाकी अच्छी तैयारी करो, बढ़िया मेहनत करो और इस बार अपने को सलेक्शन लेना है अपने गांव के अंदर, अपने शहर और गली मोहल्ले और कॉलोनी के अंदर अपने को एक नई मेरे दोस्तों।
जो है एक पर दोस्तों मिसाल पेश करनी है कि जब आपका सलेक्शन हो तो आपके अड़ोसी पड़ोसी और आपके रिश्तेदार, ठीक है ना, आपको मिठाई खिलाने के लिए आए, आपको मेरे दोस्तों जो है वहां पे सम्मानित करे और उन लोगों के स्टेटस पर आपकी सफलता का फोटो लगना चाहिए। मैं ये चाहता हूं कि विजय एजुकेशन की प्रोफाइल आपके फोटो से सुसज्जित होगी, इसमें कोई दो राय नहीं। बेटा मेहनत करो, ईमानदारी से पढ़ो। आपके मम्मी पापा के द्वारा जो मेहनत की गई है आपके इस मेरे दोस्तों पढ़ाई को कहीं ना कहीं उन्होंने अपने खून पसीने से सींचा है, उन्होंने अपनी मेहनत से आपकी इस स्टडी को, इस मुकाम को यहाँ तक पहुंचाने में प्रयास किया है। बेटा याद रखिएगा, ये आपके सलेक्शन से आपका भी सपना पूरा होगा। आपके मम्मी और पापा को भी ये एहसास होगा कि मैंने मेरी बेटी और मैंने मेरे बेटे के लिए जो मेहनत करी है वो वास्तव में साकार हुई। बेटा खुद को कमजोर मत मानो, मेहनत करो, पढ़ाई करो, ठीक है। यकीन मानिए आपका सलेक्शन होगा, यकीन मानिए आपका सलेक्शन होगा। बी पॉजिटिव, आपका विजय परिवार, आपका विजय भाई आपके साथ है और हमेशा साथ रहेगा। आज के लिए इतना ही। जय हिंद और वंदे मातरम बेटा।